प्सक्राइब कीजिए हंटर बॉइज ओन यूट्यूब चैनल को और बेल के ऑप्षिन को दबाईए लेटेश टेकनवागी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज 10 सितंबर 2018 को मोटो का जी 6 प्लस इंडिया में फाइनली लॉंच हो चुका है और यह जो स्पार्ट फोन है आज मैं आपको अपना ओपीनियन शेयर कोरूंगा कि मैं आपको सारी चीजें बताने वाला हूं कि इस स्मार्ट फोन के अंदर को क्या क्या चीजें देखने को मिलती है कि नहीं देखने को मिलती है और आज मैं आपको पहले ही बता देता हूं वीडियो शुरू करने से प पार की समार्टफोन जिसमार्टफोन करते हैं Sun स्मार्टफोन के निरियर क्या कम भी है तो इस इंस तक देखेंगें ताकि आपको सारी चीज अशरस्मार्टफोन के बारे में पता चल जाएसले लिए हैं अब हम बात कर लेता है स्मार्टफोन के सबसे पहले प्राइस की प्राइस के मामले में जो स्मार्टफोन है इस स्मार्टफोन की प्राइस बहुत ही जादा महिंगी रखी है क्योंकि स्मार्टफोन का प्राइस आपको देखने को मिलता है 2499 रुपे का प्राइस आपको देखन जो ठीक लगा मैं अच्छी बात लगी और बात करते हैं इस smartphone के design की तो design आपको देखने हो मिल जाए है front में आपको देखने हो मिल जाए है इसके अंदर आपको कोई भी notch नहीं देखने हो मिलता आपको इस smartphone के अंदर display आपको देखने को मिल जाती है अब बात करें स्मार्ट फोन की चिप की तो चिप आपको देखने हो मिल जाती है Qualcomm Snapdragon 630 वाली प्रोसेसर वाली चिप आपको देखने हो मिल जाती है इसके साथ आपको देखने को मिल जाता है बैटरी 3400 मह बैटरी इसके साथ आपको चार्जर देखने को मिल जाते है और इस smartphone होने वाला है ये आपको देखने को मिलेगा सिरफ 1 बेरी 6GB 400GB राहें वाली वेरेंट बेरी तो इस smartphone की प्राइस आपको देखने को मिल थी है 2499 रुपे अब मैं बात करता हूँ अपने opinion के बारे में आप सबी लोगे साथ share करना चाहता हूँ और दोस्तों जो यह smartphone है अब इसको कॉन खरीदना चाहेगा कौन पागल है जो इतने में देगा पहले आप सोच रहे होगे चलो स्मार्टफोन की किमत होने 15 पहले सोच रहे सोड़ा फिर सब्सक्राइब नहीं यह बिल्कुल भी नहीं तो सिदब 2400 नीनियानिवर पे नोने थोप डाली चिप पुरानी दो किया डेड़ साल पुरानी आप आपको इससे ज्यादा बहतनी वाली चिप देखने को मिल जाती है जो है कॉलकॉम स्मार्टफोन को क्यमत पढ़ती है 20,000 रुपे और इस स्मार्टफोन को कौन खरीना चाहिगा यार 18 इस्टु 9 का एस्पेक्ट रिशो है IPS वाली डिस्प्ले है ठीय है आपको रेजलुशन प्रफिव लेवल को कोई कैमरा नहीं देखने हो में ता 12,5 MP का कैमरा है बैटरी भी आपको इतनी ज्यादा नहीं देखने हो पहले हम जितनी जाद सोच रहे थे और बहुत बुरी बात मैं को इसके फोन के बारे में लगी कि स्मार्टफोन के अंदर आपको जी स्मार्टफो यह देखता है जो आप ठीक था इनकी थोड़ी कस्टम है पर वह ज्यादा अच्छा इसे वर्क करने वाला है और यह जो स्मार्टफोन के एक और बहुत ज्यादा बुरी बात में को लगी कि स्मार्टफोन एपरिल के महीने में लाँच हो जुगा था ब्रजील में पर यह इ इसकी बजाए आप अनर का प्लेज आ सकते हैं 20,000 फिक अंदर बेस्ट फ्लाइक्शिफ लेवल वाला स्मार्टफोन इन फैक्ट वही स्मार्टफोन आपको देखने हुआ है आपको यह वीडियो आपको काफी जादा हेल्फुल लगी और आपको अगर यह वीडियो अच्छ